प्यारे बच्चों नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Nsmart Class में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है class 8 NCERT math, जिसके अंतर्गत आप Chapter 2 का जो है Exercise 2.3 के जो है तो क्वेश्चन 1 से लेकर क्वेश्चन 3 तक सॉल्व करेंगे। तो आइए अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं। आपके सामने ये प्रश्न दिया गया है, निम्न समीकरण को हल कीजिए और अपने उत्तर की जांच कीजिए। तो ये जो समीकरण दिए गए हैं इन्हें हमें हल करना है और साथ में यह बताना है कि हमारा समीकरण जो है तो क्या दोनों पक्षों के लिए सत्य है या नहीं है। तो आइए इनको क्रमशः हल करते हैं। तो सबसे पहले पहला नंबर हम देखते हैं क्या दिया है, तीन यक्स बराबर दो यक्स प्लस अठारह। तो इसको हल करेंगे। यहाँ देखिए पहले हम क्या करेंगे, यक्स वाले पद जो हैं तो इनको हम एक तरफ कर लेंगे। जैसे ये तीन यक्स है और ये दो यक्स है, तो यक्स के पदों को हम क्या कर लेंगे, एक तरफ लिखेंगे। तो ये दो यक्स को पक्षांतरित करेंगे, दाएं साइड से जो है तो बाएं साइड लाएंगे, तो कितना ये प्लस में है तो ये माइनस में हो जाएगा। तो दो यक्स और बराबर ये प्लस अठारह है तो प्लस अठारह ही रहेगा, क्योंकि उस पार है, बराबर के उस पार ही है, और उसी पार हम इसको जो है तो लिख रहे हैं। अब देखिए तीन यक्स में दो यक्स यहाँ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, एक यक्स, तो एक नहीं लिखा जाता है, ओनली यक्स लिखेंगे, और ये हो जाएगा अठारह। यही जो है तो क्या हो जाएगा आंसर इसका। अब हमें जो है तो सत्यापित करना है कि क्या हमारा ये समीकरण जो है तो क्या सही है कि नहीं है। तो देखिए क्या करेंगे, यहाँ सबसे पहले हम यक्स को देखते हैं, तो यक्स बराबर कितना है, अठारह है यहाँ। तो यहाँ एल एच एस लेते हैं, क्या लेते हैं, एल एच एस। समीकरण को सत्यापित करने के लिए अब देखिए यहाँ हम एल एच एस और आर एच एस रखकर जो है तो इसको सत्यापित करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हम एल एच एस रखेंगे, बराबर कितना दिया है, तीन एक्स। तो देखिए तीन है और यक्स की वैल्यू कितनी आई है यहाँ, अठारह है, यहाँ अठारह रख देंगे तो अठारह तिहाई कितना आ जाएगा, चौवन। ये एल एच एस आ गया। अब इतना जो है तो आर एच एस को भी आना चाहिए, तभी जो है तो हमारा समीकरण जो है तो सत्यापित होगा, अर्थात नहीं होगा अगर बराबर नहीं आएंगे तो। तो अब आर एच एस लेते हैं, दायां पक्ष कितना है, दो एक्स प्लस अठारह। तो यहाँ लिख लेते हैं आर एच एस बराबर कितना दिया है, दो एक्स प्लस अठारह। तो बराबर देखिए दो है तो दो लिखेंगे, एक्स का मान कितना आया है, अठारह आया है, अठारह लिखेंगे और ये वाला प्लस अठारह हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। देखिए यहाँ कैसे करेंगे, सबसे पहले यहाँ गुणा की प्रक्रिया करेंगे, क्योंकि सबसे पहले गुणा किया जाता है फिर उसके बाद ही जो है तो जोड़ किया जाता है। जब गुणा और जोड़ की जो है तो बात हो रही हो तो, तो अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस में अठारह जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए चौवन आएगा। तो यहाँ लिख सकते हैं L H S equal R H S जो है, तो मतलब बायां पक्ष जो है तो दाएं पक्ष के बराबर है। यही जो है तो सत्यापित हमें करने के लिए कहा गया था। तो इस तरह से जो है तो फर्स्ट नंबर जो है तो आपका सॉल्व होता है। अब हम सेकंड लेते हैं, कितना है पाँच टी, पाँच टी माइनस तीन और बराबर है तीन टी माइनस पाँच। अब दूसरा है पाँच टी माइनस तीन बराबर तीन टी माइनस पाँच। आइए इसे हल करते हैं। तो देखिए पहले क्या करेंगे, टी के पदों को जो है तो एक तरफ रख लेंगे। तो ये टी जो है तो इसको हम दाईं तरफ से बाईं तरफ लाएंगे तो पक्षांतरित करेंगे तो चिन्ह बदल जाएगा। तो ये प्लस तीन टी है, इधर लाएंगे इसके साथ रखेंगे तो माइनस तीन टी हो जाएगा। पाँच टी माइनस तीन टी बराबर ये माइनस पाँच है, ये माइनस तीन उधर जाएगा तो प्लस तीन हो जाएगा। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ टी और टी वालों को घटा देते हैं तो पाँच टी में दो टी घटाएंगे, पाँच टी में तीन टी घटाएंगे तो कितना आएगा, दो टी बराबर माइनस प्लस जो है तो घट जाते हैं, चिन्ह जो है तो किसका आता है, बड़ी संख्या में जो लगा रहता है। तो यहाँ बड़ी संख्या पाँच है, पाँच में माइनस का चिन्ह लगा है तो माइनस का चिन्ह ही आएगा। पाँच में तीन घटा देंगे तो दो आएगा, क्योंकि माइनस प्लस जो होते हैं तो घट जाते हैं। इतना हो गया। तो इन्फ्लाइज टी इक्वल हो जाएगा, ये माइनस टू है, गुणा में उधर जाएगा तो भाग में जाएगा, दो एक कम दो तो आ गया माइनस एक। तो यहाँ टी की वैल्यू जो है तो माइनस एक आ गई है। अब हम देखेंगे कि एल एच एस जो है तो आर एच एस के बराबर है, इसको सत्यापित भी करेंगे। तो सबसे पहले हम एल एच एस लिखते हैं, एल एच एस कितना है, पाँच टी माइनस तीन, तो पाँच टी का मान कितना आया है, माइनस एक और फिर माइनस तीन, तो कितना आ जाएगा देखिए पाँच का एक में करेंगे पाँच एक कम पाँच माइनस पाँच और ये माइनस तीन है, माइनस माइनस जो है तो जुड़ जाएंगे और चिन्ह जो है तो माइनस का ही रहता है। तो यहाँ देखिए पाँच में तीन जुड़ गया तो कितना आ गया आठ, लेकिन चिन्ह किसका रहेगा, माइनस का ही रहेगा। ऐसा क्यों होता है, जैसे देखिए यहाँ कितना दिया है माइनस पाँच और माइनस तीन दिया है, तो यहाँ देखिए माइनस हम कॉमन करेंगे तो पाँच आएगा, जब कॉमन ले लेंगे माइनस तो माइनस का अंदर गुणा होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये तीन हो गया, तो बराबर कितना हो जाएगा, माइनस ये रहेगा ही और पाँच में तीन जोड़ देंगे तो आठ आ जाएगा, इसीलिए यहाँ माइनस आठ आ गया है। आप इतना जान लीजिए कि माइनस माइनस जुड़ जाता है, चिन्ह माइनस का ही रहता है। आर एच एस लेंगे अब, तो आर एच एस कितना है देखिए तीन टी माइनस पाँच है, तो तीन टी का कितना आया है मान यहाँ माइनस एक और ये माइनस पाँच है तो माइनस पाँच कर दिए। तो यहाँ देखिए तीन का एक में गुणा करेंगे तो तीन एक कम तीन माइनस तीन ही आएगा और ये माइनस पाँच ही है, तो यहाँ भी माइनस माइनस जुड़ जाएंगे, चिन्ह माइनस का रहेगा, पाँच में तीन जोड़ देंगे तो आठ आ जाएगा, यहाँ माइनस आठ। तो देखिए एल एच एस भी जो है तो माइनस आठ आ रहा था, आर एच एस भी माइनस आठ आ रहा है, मतलब बाएं पक्ष दाएं पक्ष के बराबर आ रहा है। तो हम लिख देंगे कि यही सत्यापित करना था, यहाँ लिख देंगे L H S equal R H S, यही जो है तो सत्यापित करना था। तो I hope जो है तो आप इस क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर थर्ड नंबर आपको हम बताते हैं। अब देखिए थर्ड नंबर है पाँच यक्स प्लस नौ बराबर पाँच प्लस तीन यक्स, इसे हल करेंगे तो देखिए यहाँ यक्स यक्स के पदों को जो है तो एक तरफ लिख लेंगे, तो पाँच यक्स है, ये प्लस में है, इसको हम दाएं पक्ष से बाएं पक्ष की ओर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा। तीन यक्स बराबर ये पाँच है तो पाँच लिखे, ये प्लस है उधर जाएगा, बाएं से दाएं में जाएगा तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा, इसको भी पक्षांतरित किए हैं। पाँच यक्स में तीन यक्स घटाएंगे तो दो यक्स आएगा और बराबर पाँच में तीन जो है तो ए, पाँच में जो है तो नौ नहीं घटेगा, नौ में पाँच घटेगा क्योंकि छोटी संख्या में बड़ी संख्या नहीं घटती है। सो हम ऐसे करेंगे, छोटी में बड़ी घटाएंगे तो यहाँ माइनस का चिन्ह आ जाएगा और नौ में पाँच घटाएंगे तो चार आ जाएगा, तो माइनस चार आएगा यहाँ, तो x इक्वल आ जाएगा माइनस चार, ये जो दो गुणा में है नीचे जाएगा, दो दूनी चार, तो x बराबर आ गया माइनस दो। अब इसकी सत्यता की जांच करते हैं। देखिए अब इसकी जांच करेंगे कि क्या ये दोनों पक्षों के लिए सत्य है। सबसे पहले हम एल एच एस लेते हैं। एल एच एस कितना है, पाँच एक्स प्लस नौ है, पाँच एक्स प्लस नौ है बराबर देखिए पाँच एक्स का मान कितना आया है, माइनस दो आया है, तो माइनस दो रखेंगे और प्लस नौ है तो नौ कर दिए, तो पाँच का दो में करेंगे तो माइनस दस आएगा, पाँच दूनी दस और प्लस है तो प्लस नौ। देखिए माइनस प्लस घट जाएंगे, चिन्ह जो बड़ी संख्या में लगा रहता है वही रहता है। दस में नौ घट जाएगा तो एक आएगा, लेकिन चिन्ह माइनस का ही रहेगा, इतना आएगा। अब ऐसे जो है तो आर एच एस लेते हैं। आर एच एस बराबर है पाँच प्लस तीन एक्स, तो बराबर पाँच लिख दिए, प्लस तीन जो है तो तीन भी लिख देंगे, और यक्स का मान कितना आया है देखिए माइनस दो, तो यहाँ माइनस दो लिख देंगे बराबर पाँच, फिर प्लस माइनस का गुणा क्या कर देंगे, माइनस करेंगे तो माइनस ही आता है, प्लस माइनस का गुणा तीन का दो में करेंगे तीन दूनी छः आएगा। अब देखिए क्या पाँच में छः घटेगा, नहीं घटेगा, तो छः में पाँच घटाएंगे तो उल्टा घटा रहे हैं तो माइनस एक आ जाएगा। सो हम कह सकते हैं कि एल एच एस भी माइनस एक आ रहा और आर एच एस भी माइनस एक आ रहा, तो दोनों पक्ष जो है तो बराबर हैं। L H S equal R H S, यही जो है तो सत्यापित करना था। तो आई होप आप थर्ड क्वेश्चन भी समझ पाए होंगे। स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, और यदि आप इसी तरह के नए-नए वीडियोज़ पाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन दबा लें, जिससे इस तरह के वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।